जय शिव शंभू। दोस्तों, कन्या राशि वालों के लिए वीडियो है। इस वीडियो में मैं कन्या राशि वालों को बताऊंगा कि उनके लिए शुभ रंग क्या है, रत्न कौन सा है, शुभ दिन क्या है, उनके लिए शुभ अंक क्या है। दोस्तों, शुभ रंग, रत्न, दिन और अंक जो हैं वो जीवन में बहुत काम के होते हैं। अगर राशि के हिसाब से इनका इस्तेमाल किया जाए तो भाग्य को कई गुना चमका सकते हैं। दोस्तों, भाग्य जो होता है वो अपने हिसाब से जातक को सपोर्ट करता है, लेकिन अगर ये चीज़ें फेवरेबल चीज़ें जो होती हैं राशि की, अगर उनका इस्तेमाल किया जाए तो भाग्य से आप और भी ज़्यादा काम करा सकते हो, यानी कि भाग्य का सपोर्ट अपना बढ़ा सकते हो। तो कन्या राशि वालों को मैं यही बताऊंगा कि वो क्या-क्या कर सकते हैं, उनके लिए क्या अच्छा है, जैसे लाइफ में इंक्लूड करें तो उनका भाग्य जो है वो ज़्यादा काम करने लग जाएगा, उनको सपोर्ट ज़्यादा मिलेगा। दोस्तों, कन्या राशि वालों का जो स्वामी है वो बुध है, यानी कि मरकरी, और जो बुध है उसका आराध्य भगवान जो है, बुध के जो राशि स्वामी हैं, बुध जो ग्रह है, उनके जो आराध्य भगवान हैं वो श्री गणेश जी हैं। ठीक है, तो कन्या राशि वालों को श्री गणेश जी को सबसे पहले याद करना चाहिए, क्योंकि वो उनके आराध्य भगवान हैं। और राशि के जो स्वामी हैं बुध, उनका जो फेवरेट कलर है वो है हरा, यानी कि ग्रीन। तो आपको हरे कलर को अपनी लाइफ में शामिल करना है। हरे कलर का आप कलर पैटर्न देख लीजिए, हरे में भी बहुत सारे कलर आते हैं। कोई भी कलर जो आपको अच्छा लगे ग्रीन पैटर्न का, आप अगर महिला हैं तो साड़ी, पुरुष हैं तो अपने कपड़े, शर्ट, पैंट या कुछ भी, आप ज़रूर जो है इस कलर को धारण करें। आपको अगर ग्रीन पूरा समझ नहीं आ रहा है तो इसके शेड में से चेक कर लें कि मॉडर्न ग्रीन शेड कौन सा है, वो आप ज़रूर पहनें। इससे आपकी होने वाली हर मीटिंग में आपको सफलता मिलने के चांसेस बढ़ जाएंगे। दोस्तों, आपका जो भाग्यशाली अंक है वो है तीन और आठ, ये आप नोट कर लीजिए। आपका भाग्यशाली अंक तीन और आठ हैं। कोई भी काम आप करने चलें जो आप समझते हो, घर मकान खरीदना, गाड़ी खरीदना, चल अचल संपत्ति खरीदना, तो तीन और आठ का ध्यान रखें। सपोज आपकी गाड़ी का जो है नंबर है उसका संयोग तीन आना चाहिए या आठ आना चाहिए। आपके जो मकान का संयोग है वो तीन या आठ आना चाहिए, वो आपके लिए भाग्यशाली रहेगा। आप जो है अपने दिन को भी शुभ बना सकते हैं और बेहतरीन कर सकते हैं। जैसे कि आपके अनुकूल वार जो हैं आपकी राशि के हिसाब से, वो अनुकूल वार हैं बुधवार, शुक्रवार तथा शनिवार।
तो आप बुधवार शुक्रवार को जो भी काम करेंगे वो ठीक रहेगा। आप भाग्यशाली अंक यानी तीन और आठ को मैच करिए बुधवार और शुक्रवार से। इसका मतलब ये है कि जब भी कोई आप काम करने चलें नया, तो चेक करें कि तीन तारीख को बुधवार तो नहीं पड़ रहा है या तीन तारीख का शुक्रवार तो नहीं है। तो इस तरह से मैच करेंगे तो बेटर रहेगा। कोशिश कीजिए आप अपना काम आठ तारीख को करें, इवन नंबर पे करें और दिन बुधवार या शुक्रवार होना चाहिए, तो आपके सारे काम सफल होंगे, सफलता की संभावनाएं बहुत ज़्यादा बढ़ जाती हैं। आपकी जो राशि के हिसाब से जो धातु है वो है सिल्वर और गोल्ड। तो आपको सिल्वर, चांदी और सोना फबता है, आपको चांदी और सोना फलता है। तो आप अगर जो है जब भी इस तरह की कोई संपत्ति को कन्वर्जन करें तो चांदी सोने में कर सकते हैं। गोल्ड अगर पहनेंगे आपके लिए उत्तम है, आपका भाग्य को बढ़ाएगा। गोल्ड धारण करना, सोना धारण करना आपके लिए अच्छा है। सोने की चैन पहन सकते हैं, सोने का कड़ा, अंगूठी भी आप पहन सकते हैं। जो भी आप रत्न यूज करें वो सोने में ज़रूर जड़वा लें, सोना आपके लिए शुभ है। आपके लिए जो शुभ रत्न है वो है पन्ना यानी कि अमरेल्ड। तो अमरेल्ड को आप सोने में जड़वा करके सोने की अंगूठी के साथ पहनेंगे, आपके लिए बहुत शुभ रहेगा। और अमेरल्ड यानी कि किसी भी रत्न को पहनने से पहले ध्यान रखिए कि आप लोकल पंडित के पास जाएं, अपनी राशि या जन्म कुंडली के बारे में बताएं, अपना डेट ऑफ बर्थ, टाइम वगैरह बताएं, दिशा, स्थान, समय, तो वो आपको बताएंगे कि कितने रत्ती का रत्न जो है आपके लिए अच्छा रहेगा। तो हमेशा रत्ती के हिसाब से रत्न को पहनना चाहिए और फिर उसका शुद्धिकरण भी होता है, वो भी आपको बता देंगे। तो आपकी राशि के हिसाब से जो शुभ रत्न है वो एमराल्ड है, ठीक है, और पन्ना यानी कि, और आपकी शुभ रत्न के साथ साथ कुछ सपोर्टिव रत्न भी हैं, फ्रेंडशिप वाले रत्न भी हैं जो आपके एमराल्ड को सपोर्ट करते हैं, जैसे हीरा और नीलम। तो अगर आप हीरा पहनना चाहते हैं, आपको अंगूठी अगर अच्छी लगती है तो आप पन्ने के साथ जो है हीरा भी पहन सकते हैं। हीरा आपके लिए जो है उत्तम है, आपके भाग्य को सपोर्ट करता है। जैसे कि हमने बताया कि राशि के अनुसार जो आपके वार हैं यानी कि दिन जो शुभ हैं वो बुधवार, शुक्रवार तथा शनिवार हैं। मैं एक वापस से समराइज कर देता हूँ। आपकी राशि के स्वामी बुध हैं यानी कि मरकरी। आपके आराध्य भगवान श्री गणेश जी हैं, जय गणेशा। भाग्यशाली रंग हरा है, अपनी लाइफ में इसको धारण करने की कोशिश कीजिए, ये भाग्य को बढ़ाता है। भाग्यशाली अंक तीन और आठ हैं। आपकी राशि के हिसाब से धातु चांदी और सोना आपके लिए शुभ है। आपके लिए शुभ रत्न जो है वो पन्ना है राशि के हिसाब से। सपोर्टिंग यानी कि फ्रेंडशिप वाले जो रत्न हैं वो हीरा तथा नीलम है जो आपके भाग्य को सपोर्ट करते हैं। और राशि के अनुसार जो वार हैं बुधवार, शुक्रवार तथा शनिवार है। तो आप अगर ये थोड़ा सा इसमें से कुछ भी अपनाएंगे तो आपका भाग्य को सपोर्ट मिलेगा। तो इसी के साथ ये जो है कन्या राशि वालों के लिए था। हाँ, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।